नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, शराब घोटाले में Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी तो हो गई है, लेकिन बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal अपने पद से इस्तीफा नहीं देंगे। आतिशी मार्लेना का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि जेल से ही सरकार चलेगी। राज्यपाल ने भी इसके पहले बड़ा बयान दिया था और कहा था कि केजरीवाल इस्तीफा नहीं देंगे। तो केजरीवाल की क्या कुछ चालाकी है बताएंगे आपको, लेकिन इसी बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है Arvind Kejriwal ने। आम आदमी पार्टी के कई नेता जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अर्जेंट हियरिंग की मांग करने के लिए पहुंचे हैं। सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के घर के बाहर आम आदमी पार्टी के नेता मौजूद है और आम आदमी पार्टी का कहना है कि आज रात को ही Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में की जाए। तो सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ चल रहा है वो भी बताएंगे, केजरीवाल क्यों नहीं इस्तीफा दे रहे हैं उनकी रणनीति भी बताएंगे। साथ ही एक और बड़ी अपडेट आपको बता दें, केजरीवाल के समर्थक आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेता विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसमें कई बड़े नेताओं को भी हिरासत में लिया गया है। तमाम बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. क्यों इस्तीफा नहीं देना चाहते हैं केजरीवाल?
ये तो आश्चर्यजनक चीज है। ये व्यक्ति वही है जिसको ये कहा जाता था कि अगर आरोप लगे तो इस्तीफा दे दो,
जी,
गिरफ्तारी तो बाद में, आरोप लगते ही इस्तीफा दे दो। यही करके ये देश की जनता को इसने टोपी पहनाया कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने वाला कोई बहुत बड़ा बहादुर आ गया। आज जो बड़ी खबर आ रही है वो कि जब Arvind Kejriwal को फॉर्मली अरेस्ट किया जा रहा था तो ईडी के अधिकारियों ने आउट ऑफ प्रोटोकॉल ये पूछा कि आप दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं, आपकी गिरफ्तारी हो रही है, आपको जेल जाना पड़ेगा, क्या आप अपने पद से इस्तीफा देंगे? तो केजरीवाल ने कहा मैंने, मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। बाहर ये स्पीकर, देखिए बेशर्मी का आलम क्या है, स्पीकर जो है वो प्रोटेस्टर्स के साथ खड़े होकर के टेलीविजन को बाइट दे रहा है कि इस्तीफा नहीं देंगे।
जी जी
और ये बाइट कब है? ये आतिशी मार्लेना का बयान कब से आया? ये सौरभ भारद्वाज, इन लोगों ने कब कहा कि इस्तीफा नहीं देंगे? ये गिरफ्तारी से पहले ही इन लोगों ने कह दिया। इसका मतलब आप समझिए कि ये एक पूरी तरीके से प्री प्लान्ड तरीका है,
जी, आपने प्री प्लान की बात की, तो अगर पिछले एक दो महीने का जिक्र करें तो पिछले कुछ दिनों पहले जो आम आदमी पार्टी की तरफ से दिल्ली में रेफरेंडम कराया गया था, बार-बार पूछा जा रहा था लोगों से कि केजरीवाल को इस्तीफा देना चाहिए या नहीं नहीं देना चाहिए। मतलब आम आदमी पार्टी की पूरी प्लानिंग यही थी कि केजरीवाल को कुर्सी नहीं छोड़ना है।
पूरा फर्जीवाड़ा है ये, ये पूरा फर्जीवाड़ा है कि ये केजरीवाल जान रहा है कि उसके खिलाफ जो है बहुत सारे सबूत हैं। आप देखिए कोर्ट में क्या हुआ। जज साहब लंच से पहले उन्होंने मांगा कि भाई सबूत है तुम्हारे पास केजरीवाल के खिलाफ, और केजरीवाल के खिलाफ जो सबूत दिया गया, जज साहब उस सबूतों को देख के, उस दस्तावेजों को देख के आए तो उनका मूड ही बदल गया। उन्होंने कहा भाई अब तक गिरफ्तार इसको क्यों नहीं किए तुम लोगों ने? तो इसका मतलब यह है कि वो भी केजरीवाल को भी मालूम है कि वो केजरीवाल बचेगा नहीं, और इसके लिए ये पूरी प्लानिंग, ये फर्जी तरीके से रेफरेंडम तो पता नहीं क्या क्या, तो खैर उन्होंने मना कर दिया। अब आप ये समझिए, बहुत सारे लोगों की नज़रों में ये केजरीवाल जो है बहुत बड़ा हीरो है, वो नायक फिल्म का अनिल कपूर लोग इसको बताते हैं। हेमंत सोरेन जैसा व्यक्ति गिरफ्तार हुआ तो राज्यपाल के पास जाकर के उसने इस्तीफा दे दिया।
जी, पहले इस्तीफे की खबर आई, फिर आई कि हेमंत सोरेन गिरफ्तार हुए हैं।
ये गिरफ्तार होंगे।
जी।
ये इतिहास का पहला ऐसा राजनीति का नटवरलाल निकला जो गिरफ्तारी के बाद भी अपने पद को नहीं छोड़ रहा। और ये भ्रष्टाचार के खिलाफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन, कितने लोगों की आशाओं के ऊपर इसने, इसको कहते कि बुलडोजर चला दिया। ये लोग इस तरह से जो बिहेव कर रहे हैं, अभी देखिए आगे बाहर, आगे बाहर भाई उसको गिरफ्तार करके लेके जाया जा रहा है, ये किया जा रहा है, वो किया जा रहा है। भाई आप माने करप्शन को सेलिब्रेट करोगे? तो खैर पुलिस ने अपना काम किया है, 144 लगा हुआ था, तमाम लोगों को गिरफ्तार किया गया है, बहुत सारे एमएलए, बहुत सारे लीडर्स को वो रास्ता साफ किया गया। अब दूसरी बात कि भाई आप जो हैं अब तक तो ये कह रहे थे कि भाई सबूत नहीं है, सबूत नहीं है, अभी कोई कह रहा है? क्योंकि ये जो आज दिल्ली हाईकोर्ट में हुआ वो कि जज साहब ने सबूत के आधार पे ही इसके प्ली को रिजेक्ट किया है।
जी।
अब ये लोग फिर भी जाने वाले सुप्रीम कोर्ट, अभी खबर आ रही है कि भाई लीगल टीम जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंची है, रजिस्ट्रार के घर पहुंच गई है।
लेकिन इतनी रात में सुप्रीम कोर्ट से सुनवाई की ये उम्मीद भी कर रहे हैं, वो भी भ्रष्टाचार को लेकर।
देखिए ये बहुत सारी चीजें करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी दुनिया की नजर होती है, पब्लिक जो है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी देखती है। सुप्रीम कोर्ट इस तरह की कार्रवाई करके अपनी ऐसी की तैसी करवाता है। एक आ, एक तो रात में दरबार लगा था सुप्रीम कोर्ट का एक टेररिस्ट के लिए और दूसरा केजरीवाल के लिए। तो आप देखिए कि भ्रष्टाचार का मसला है, फॉर्मली अरेस्ट कर लिया गया है। आज ही जज साहब हाई कोर्ट के सबूतों के आधार पे इसको रिलीफ नहीं देते हैं और उसके बाद भी ये लोग घर जाकर के केजरीवाल की लीगल टीम वो कह रही है कि भाई सुनवाई की जाए। मुझे नहीं लग रहा है कि भाई सुनवाई होगी, क्योंकि ये कल ईडी की तरफ से वैसे भी इनको कोर्ट के अंदर पेश करना है।
राउज एवेन्यू कोर्ट में कल इन्हें पेश किया जाएगा और पेश करने के बाद जो वहां पे हिरासत जितने दिनों की होगी।
देखिए, हिरासत की हमने चर्चा की तो जरा कुछ तस्वीरें हैं वो दिखाते हैं कि किस तरह से पुलिस की सिक्योरिटी तो तैनात थी, लेकिन पुलिस की सिक्योरिटी के बीच में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता जो नेता हैं वो नारेबाजी करते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं। आतिशी मार्लेना भी चीख रही थी, चिल्ला रही थी, कह रही थी कि Arvind Kejriwal से नरेंद्र मोदी की सरकार सबसे ज्यादा डरती है, किसी तरह से भी गिरफ्तार करना चाहती थी, साजिश थी तो गिरफ्तारी हो गई।
अरे भाई देखिए, ये पुराने पुराने डायलॉग्स जो है, ये आतिशी और ये भारद्वाज, ये, ये लोग झूठ बोलने में एक्सपर्ट हैं। जब पहला समन गया था क्या कहा था इसने कि मुझे बीजेपी Kejriwal से डरती है, हमें प्रचार नहीं करने देना चाहती। भाई तुमने प्रचार कर लिया, कौन सा तीर मार लिया? चार राज्यों में अपने किसी एक भी उम्मीदवार का जमानत बचा पाए? जीत तो दूर, किसी की जमानत तक नहीं बची, एक परसेंट वोट भी नहीं मिला। टोटल वोट जितने पड़े नोटा को ज्यादा है, आम आदमी पार्टी को कम है। और ये यहां के आके डींगे हाकेंगे इस तरीके से कि जैसे Kejriwal के रहते हुए जो है पूरा जो है चुनाव का चरित्र जो है वो बदल जाएगा। ये बेकार की चीजें हैं। टेक्निकल पॉइंट ये है कि भाई जो दस्तावेज, जो डिजिटल सबूत मिल रहे हैं Kejriwal के आईपैड से, फोन से, कंप्यूटर से, लैपटॉप से, वो Kejriwal को फंसाने के लिए बहुत सफिशिएंट है। उसके अलावा जो तमाम जो आरोपी जिन्होंने Kejriwal के खिलाफ बयान दिया है वो सफिशिएंट है इनकी गिरफ्तारी के लिए।
चलिए, ये जो विरोध प्रदर्शन हमने दिखाया, लेकिन ये बात तो ठीक है आम आदमी पार्टी के नेता है, लेकिन विपक्षी गठबंधन में भी Kejriwal शामिल है, आम आदमी पार्टी शामिल है, किसी का अभी तक कोई बयान सामने नहीं आया, हर कोई सन्नाटे में चला गया, सिर्फ प्रियंका गांधी का एक ट्वीट आया है।
एक प्रियंका वाड्रा का जो है वो ट्वीट आया है और बड़ी ये विडंबना है। शीला दीक्षित सोनिया गांधी की बहुत ही परम मित्र थी। शीला दीक्षित को इसने किस तरीके से जलील किया, शीला दीक्षित को चोर, डकैत, भ्रष्टाचारी, पता नहीं क्या-क्या किसने कहा। और इसकी पूरी राजनीति की शुरुआत ही होती है कांग्रेस पार्टी की अब तक की सबसे best chief minister Sheila Dikshit, जिसने दिल्ली का चाल चरित्र चेहरा बदल दिया, उसको गाली देके ये कह के कि हमारे पास पूरी फाइल है, मुख्यमंत्री बनते ही शीला दीक्षित को मैं जेल में डाल दूंगा, शीला दीक्षित को वोट दिया तो तुम्हारी बेटियों की बलात्कार जो है दिल्ली के सड़कों पे होगी, इस तरह का पोस्टर ये लगा करके शीला दीक्षित के खिलाफ ये चुनाव लड़ा।
आज प्रियंका वाड्रा, राजनीति इतनी घटिया हो गई है कांग्रेस पार्टी की, आप आज उसी व्यक्ति को आप बचाव में उतरे हुए हो बस इसलिए कि दिल्ली में आपके साथ इसका गठबंधन है। तो ये तो खैर देश की जनता देख रही है। वैसे मैं बता दूं, दिल्ली के कई सारे कोने से ये खबरें आ रही है कि बहुत जगहों पे सेलिब्रेशन हो रहा है कि केजरीवाल जो है गिरफ्तार हो गए।
बिल्कुल, सोशल मीडिया में तो लोग जश्न मना ही रहे हैं।
सोशल मीडिया पे जश्न मनाया जा रहा है। देखिए, झूठ बोलने का भी एक लिमिट है। ये झूठ बोलते बोलते लोगों को ठगते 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 इसने अति कर दी और यही उसका अंत है।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो Arvind Kejriwal ने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया है। हालांकि केजरीवाल को इस्तीफा देना चाहिए था, लेकिन आम आदमी पार्टी की रणनीति भी यही थी कि केजरीवाल अगर गिरफ्तार हो भी जाते हैं तो जो सरकार है वो जेल से चलाएंगे। आतिशी मार्लेना का भी बयान सामने आया, उन्होंने कहा कि केजरीवाल की गिरफ्तारी हो चुकी है लेकिन सरकार जेल से चलेगी। अब सोचिए कि केजरीवाल ने इस्तीफा नहीं दिया, किस प्रकार की वो रणनीति से आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि केजरीवाल की गिरफ्तारी हो गई है और कल केजरीवाल को कोर्ट में पेश किया जाएगा। देखना होगा कि कल कोर्ट की तरफ से केजरीवाल को कितना बड़ा झटका लगता है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.